गाजा में जारी हिंसा के बीच इसराइल को लेबनान के संगठन हिजबुला से भी कड़ी चुनोती मिल रही है। कबजे वाले इलाकों पर टेनार आईडियाफ पर भीशन बंबारी कर जम कर तबाही मचा रहे हैं। हर दिन हिजबुला फाइटर इसराइली बलो पर हमलों की एक नई सिरीज फायर कर रहे हैं। इस बीच लेबनान के इसलामिक प्रतिरोद ने दावा किया है कि उसके लड़ाकों ने रविवार को इसराइली कबजे वाले फिलिस्तीन सीमा पर टेनात आईडियाफ के खिलाफ कई अभियान चलाए। इसलामिक रेजिस्टेंस ने दोराया कि गाजा में फिलिस्तीनी लोगों और उनके प्रतिरोद के समर्थन में घा तक पलट वार किया रहा है। साथ ही ये कारवाई दक्षनी लेबनानी गाउं और नागरिक घरों पर इसलाइली हमलों के जवाब में हो रही है। बताया गया कि हजगुला ने अपना पहला आपरेशन सुभा साड़े साथ वजे किया जिसमें हाइठेक हतियारों के साथ शुमेरा बस्ती में इसराइली सैनिकों की ओर से इस्तिमाल की जाने वाली एक इमारत को निशाना बनाया गया। इसके बाद सुबह साड़े नौ बजे लंबी दूरी के हथियारों के साथ दोवेक बैरिक के पास एक नए स्थापित निगरानी उपकरण को निशाना बनाया। दावा है कि लड़ाकों ने हार्डवेर पर सीधे हमला किया और उसको नच्ट कर दिया। वहीं सुबह साड़े दस बजे हिजबुला ने बताया कि उसके फाइटर्स ने भारी बुरकान रॉकेट्स का इस्तिमाल करके जल अल अलम साइट के दक्षिन में इसराइली सैनिकों पर हमला किया। रेजिडेंस ने दावा किया कि इसराइली बलो ने मिसगाव एम मिलिटरी बेस पर पहले से लक्षित निगरानी उपकरणों को बदलने के बाद उसके लड़ाकों ने नए हार्डवेर को तबाह कर इसराइली होसले पस्त किये। इसके अलावा आल मलीक या बेस पर निगरानी उपकरणों को भी निशाना बनाया गया और सीधे हमला किया गया। वहीं दक्षणी लेबनानी गाओं और नागरिकों पर इसराइली बलो के जवाब में लड़ाकों ने मेटूला बस्ती में इसराइली सैनिकों की ओर से इस्तेमाल दो इमारतों को उड़ा ड़ा। हिजबुला ने ये भी दावा किया कि इसराइली सेना ने एक उच रैंकिंग वाले रिजर्व अधिकारी की मौत की बाद सुईकारी है जो उत्री कबजे वाले फिलिस्तीन में अराबल अरामशे शेहर को निशाना बना कर हिजबुला के ऑपरेशन में घायल होने के बाद मा बीते 17 अपरेल को हिजबुला ने गाइड़ मिसाइलों और हमलावा ड्रोन्स का इस्तिमाल कर इसराइली टोही कंपनी के एक नए कमांड सेंटर के हेड़कौर्टर को निशाना बनाने का दावा किया था संगिठन ने खुलासा किया कि उसने दो गाइड़ मिसाइलों से हमला किया इसके बाद सीधे एक तरफा ड्रोन से हमला किया था इस हमले में इसराइली मीडिया आउटलेट्स ने दावा किया था कि इस दोरान साइरन की आवाज नहीं आई थी और ना ही एर डिफेंस सिस्टम एक्टिव हुआ था लहाज़ लेबनानी बॉर्डर पर हालात की गंभीरता को देखते हुए इसराइली सेना ने अपनी तैनाती को बढ़ा दिया है इसराइली सेना ने पहले ही एलान किया था कि वो गाजा से अपने सैनिकों को वापस बुला कर उन्हें लेबनान बॉर्डर पर तैनाद करने जा रहा है इसे हिजगुला के खिलाफ इसराइल के हमले की बड़ी तैयारी के तौर पर भी देखा जा रहा है खास बात है कि इसराइल पहले भी लेबनान पर हमला कर चुका है इसमें लेबनान को भी भारी नुक्सान उठाना पड़ा था लेकिन आज के वक्त में हिजगुला काफी ताकतवर है जो इसराइल को आसानी से जीतने नहीं देगा झाल झाल झाल